हाय गाइस, मैं हूं मुक्ता और मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ मूंग दाल के पेनकेक की रेसिपी शेयर करने वाली हूं, जिसे उड़ीसा के विलेज में जुगी बरा के नाम से जाना जाता है। इसे उड़ीसा के विलेज में अगहन महीना में होने वाला लक्ष्मी पूजा के प्रसाद के रूप में विशेष रूप से बनाया जाता है। तो आइए इसको हम बनाना शुरू करते हैं। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो के नीचे दिए गए लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक करें, जिससे मेरे नए अपलोड वीडियो की जानकारी आपको तुरंत मिल जाएगी। यहाँ पर मैंने लिया है एक कप मूंग की दाल और आधा कप चावल। दोनों को आप पाँच से छः घंटा पानी में भिगो कर रख दें या फिर आप इसे ओवरनाइट भी रख सकते हैं। उसके बाद आप इसका पानी निथार लें और इसे मिक्सी में कम पानी के साथ इसका गाढ़ा पेस्ट बना लें। इसे पीसते समय ज़्यादा पानी का यूज ना करें, वरना यह पतला हो जाएगा, जिससे इसका पेनकेक अच्छा नहीं बनेगा। और यहाँ पर लिया है मैंने दो से तीन बड़े चम्मच घी और एक कप कद्दूकस किया हुआ गुड़। गुड़ को इस पेस्ट में अच्छे से मिक्स कर लें जब तक इसकी गुठलियाँ ख़त्म नहीं हो जाती हैं। चम्मच से अच्छे से इसको मिला दें। इस वीडियो के अंत में मैंने लक्ष्मी पूजा से रिलेटेड कुछ जानकारियाँ दी हैं। अगर आप इसको जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। अब पेस्ट में गुड़ अच्छी तरीके से मिल चुका है, तो अब हम इसका पेनकेक बनाएंगे। यहाँ पर एक तवा गरम करें और उसमें एक चम्मच आप घी डालकर इसको फैला लें। अब आप इसमें एक चम्मच पेस्ट डाल दें किनारे में, ये अपने आप फैलकर अपना आकार ले लेगा। साइड में अगर जगह हो तो आप एक चम्मच घोल और डाल दीजिए। इसी प्रकार आप दो से तीन बार इसमें डाल सकते हैं। जब ये नीचे से थोड़ा सा सीख जाएगा तब आप इसको पलटें और गैस की फ्लेम लो रखना है। अगर मीडियम या हाई रखेंगे तो ये जल जाएगा, आपको पलटने में भी इसको दिक्कत आएगी, इसलिए आप इसको लो फ्लेम में बनाएं। जब नीचे से थोड़ा सा सीख जाएगा तो चम्मच से आप इसको पलट दें। दूसरे साइड से आपको उसको ज़्यादा सेकने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पहले ही एक साइड से अच्छी तरीके से सीख चुका होगा। तरफ से सीखने के बाद दूसरे साइड भी आप हल्का सा सेकें, उसके बाद इसको एक प्लेट में निकाल लें। इस प्रकार से बाकी पेनकेक को भी बनाकर तैयार कर लीजिए। ये पेनकेक स्वाद में हल्का मीठा होता है और इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है। महीने में होने वाले लक्ष्मी पूजा के अपने ही नियम कायदे होते हैं और इसको करने वाला व्रती इसके सभी नियमों का पालन करता है। और इसमें आपको जो भी जो व्यंजन बनाए जाते हैं उसमें तेल का इस्तेमाल नहीं होता है, घी का इस्तेमाल किया जाता है या फिर डालडा घी का इस्तेमाल किया जाता है। इस कारण यहाँ पर मैंने घी से इसे बनाया है, आप चाहे तो इसे तेल से बनाकर खा सकते हैं।
वैसे तो इसे उड़ीसा में लक्ष्मी पूजा के समय प्रसाद के रूप में बनाया जाता है, लेकिन आप इसे कभी भी बनाकर खा सकते हैं। इसका स्वाद बहुत ही अलग होता है, बहुत ही अच्छा लगता है। एक बार आप बनाकर ज़रूर देखें। उड़ीसा और छत्तीसगढ़ में मार्गशीर्ष के महीने को अगहन कहा जाता है और यह प्रसिद्ध है यहाँ लक्ष्मी पूजा के लिए। इस दिन सवेरे चार बजे पूजा की जाती है और घर के मेन दरवाजे से लेके घर के पूजा कक्ष तक लक्ष्मी पद के चिन्ह बनाए जाते हैं, वो भी चावल के आटे से। चावल को पीसकर उसके पेस्ट से लक्ष्मी पद बनाया जाता है और साथ में इसमें छोटी छोटी अल्पनाएं बनाई जाती है जिसमें फूल और पत्तियां होती हैं और एक लड़ी के रूप में यह मेन दरवाजे से लेके पूजा कक्ष तक जाती है। और इस पूजा से रिलेटेड बहुत सारी जानकारियां हैं जिसे मैं आपके साथ अगले वीडियो में शेयर करूंगी। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको यह रेसिपी अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इसे आप अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर कर सकते हैं। इसी तरह की बढ़िया बढ़िया रेसिपी जानने के लिए बने रहिए मेरे साथ। मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय।